हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Gurukul Academy by ANA channel पर। जब तक आपकी क्लासेस स्टार्ट नहीं हो रही हैं तब तक आप यूट्यूब पे ही आपको वीडियोस मिलेंगी मैथ की भी, और साथ में मैथ की तो मैं कंटिन्यूसली अपना दूंगा ही, साथ में अदर सब्जेक्ट की भी एमसीक्यू या कुछ अदर्स क्लासेस अपलोड करने की कोशिश करूंगा। तो जब तक प्रॉब्लम्स चल रही है तब तक आप लोग यहीं पे अपने नोट्स बनाइए और प्रॉपर वीडियो देखिए। तो आज जो हम लोग है वो आपके NTPC और RRB से रिलेटेड या Group D वाले जो उसमें जो साइंस का पोर्शन होता है उसका हम लोग एमसीक्यू करेंगे, ठीक है। तो हम लोग यहाँ 20 क्वेश्चंस का एमसीक्यू करेंगे। आप में से इसको इसमें से कुछ क्वेश्चन आपको आते होंगे, कुछ नहीं आते होंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो इस चैनल को Subscribe करें। तो हम लोगों का पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है, मीथेन जिसके वायुमंडल में उपस्थित है वह है। तो मीथेन जो होती है वो आपके वायुमंडल में किसके, यानी किस ग्रह के वायुमंडल में पाई जाती है? तो इसका आंसर आपका बृहस्पति। मीथेन जो आपकी होती है वो बृहस्पति ग्रह में पाई जाती है, ठीक। और एक चीज़ और इसी से रिलेटेड होकर पूछी जाती है कि किस ग्रह की अपनी खुद की एक एनर्जी होती है या ऊर्जा होती है, वो भी बृहस्पति की है। यहाँ आपकी रेडियोधर्मी एक ऊर्जा आपकी पाई जाती है। आते हैं हम लोग दूसरे क्वेश्चन पर। एक खगोलीय इकाई निम्न में से किन के बीच की औसत दूरी है, जिसको हम लोग बोलते हैं खगोलीय मात्रक। खगोलीय मात्रक या खगोलीय इकाई, तो ये आपकी पृथ्वी और सूर्य के बीच की औसत दूरी होती है, ठीक। किसके बीच की? पृथ्वी और सूर्य के बीच की औसत दूरी, ठीक। आते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ब्लैक होल के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? पहला option C V Raman, H K H J Bhabha, S Chandrasekhar, D H Khorana ने, ठीक। तो इसका जो आंसर है वो क्या है? एस चंद्रशेखर ने। यानी जो ब्लैक होल का आपका सिद्धांत दिया था वो किसने दिया था? एस चंद्रशेखर ने दिया था, ठीक। आते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पूछ रहा है कि तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती है क्योंकि, इसका चार आपके ऑप्शन है, अगर आपको पता है तो आप अपने अंदाज से लगा सकते हो, ठीक है, नहीं तो इसका आंसर है वाष्पीकरण की दर क्या होती है? तेज होती है। वाष्पीकरण की दर क्या होती है? तेज होती है। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव पर। प्रश्न है कि ठोस कपूर से कपूर वाष्प, थोड़ा गलत लिखा है यहाँ, वाष्प है, ठीक है, वाष्प बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, ठीक। तो आप इसका आंसर ज़्यादातर सभी को पता है, उस क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन। क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स पर।
मनुष्य आर्द्रता से परेशानी महसूस करता है। अगर आपकी ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो एयर में तो हम लोगों को क्या दिक्कत होने लगती है? तो आपको पता होगा आपको पसीना तो आएगा, लेकिन वो पसीना क्या होता है, वाष्पीकृत नहीं होता, यानी वो सूखता नहीं है। एक्चुअली आपका जब बारिश हो जाती है उस टाइम ये ह्यूमिडिटी ज़्यादा बढ़ जाती है। ठीक, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन पे। किसी द्रव को उसके क्वथनांक से पूर्व उसके वाष्प में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ये आपको पता है क्या, वाष्पीकरण। क्या कहते हैं? वाष्पीकरण। किसी द्रव को अगर उसके क्वथनांक से पूर्व उसके वाष्प में बदल जाए तो उस क्रिया को कहते हैं हम लोग क्या, वाष्पीकरण। ठीक, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट पर। पहाड़ों पर पानी निम्नलिखित तापमान पर उबलने लगता है। तो आपको पता है कि कितने पर, 100 डिग्री सेल्सियस से कम पर वह पानी क्या होता है, उबलने लगता है। जैसे हम लोग पूछते हैं दाल जो होती है आपकी वो पहाड़ों पे जल्दी बन जाती है ना, तो वही चीज़ यहाँ है, 100 डिग्री सेल्सियस से क्या होता है, कम पर उबलने लगता है। ठीक, इसका मतलब क्या है, दाब घटने से क्वथनांक क्या होता है, घट जाता है। प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है। जो आपका प्रकाश होता है उसका जो रंग होता है वो किससे निश्चित होता है? वेग द्वारा, आयाम द्वारा, तरंग दैर्ध्य द्वारा, आवृत्ति द्वारा। तो इसका भी आपको आंसर पता है कि आपके जो प्रकाश जो होते हैं उसको किससे नापते हैं, तरंग दैर्ध्य से, यानी एंगस्ट्रॉम। ठीक, तरंग दैर्ध्य। आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग दस पे। तीन मूल रंग हैं जो हैं, आपको पता है क्या, नीला, हरा और लाल। यही आपके क्या है, तीन मूल रंग हैं, नीला, हरा और लाल। ठीक, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश है। आपको इसका आंसर तो ज़्यादातर सभी को पता होगा कि किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है। तो इसका आंसर डी, बैगनी कलर की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है। ठीक, प्रश्न है जब प्रकाश के लाल जब प्रकाश के लाल, हरा, नीले रंगों को समान अनुपात में मिलाया जाता है, ठीक, तो परिणामी रंग होता है। आपका ऑप्शन है बी, सफेद रंग। क्या प्रकाश के, ये कलर्स की बात नहीं हो रही, किसकी, प्रकाश के लाल, हरा और नीले रंगों को जब समान अनुपात में मिलाया जाता है, समान अनुपात में मिलाया जाता है, में मिलाया तो परिणामी रंग होता है कैसा, सफेद। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तेरह पे। तेरह के कमरे में सॉरी कैमरे में किस प्रकार का लेंस प्रयोग किया जाता है? तो इसका भी आपको सभी को आंसर पता होगा, क्या है? उत्तल लेंस का। हम लोग जो कैमरा यूज करते हैं उसमें किस लेंस का प्रयोग होता है? उत्तल लेंस का प्रयोग होता है। ठीक, आते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे। मानव आंख की रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो ये भी आपको पता है क्या? वास्तविक तथा उल्टा। क्या? वास्तविक तथा उल्टा बनता है। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर अपने सोलह पर। एक दशमलव पाँच मीटर लंबे व्यक्ति को अपना संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए आवश्यक दर्पण की न्यूनतम लंबाई होगी। तो इसका होता है जो भी अगर आप कोई शीशा खरीद रहे हो, अगर आपको अपना पूरी बॉडी देखनी है तो शीशे की लंबाई आपकी लंबाई से कितनी होनी चाहिए? आधी होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए? आधी। तो आप वन पॉइंट फाइव का आधा करेंगे तो पॉइंट सेवन फाइव मीटर इस प्रश्न का क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा। पॉइंट सेवन फाइव प्रश्न का क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा। कभी कभी सीधा ही क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक। तो आप इसी चीज को ध्यान रखेंगे। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सत्रह पे। किसी लिफ्ट में बैठे व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? तो देखो, अगर जब भी आप झूला झूलते हो ना, तो जब भी आप गौर करना, जब नीचे से आप ऊपर की ओर जाओगे तो आपको वजन बढ़ा हुआ मालूम होगा, और जब आप ऊपर से नीचे की ओर आओगे तो आपको घटा हुआ, ठीक, क्या घटा हुआ मालूम होता है। तो जब मैं कह रहा हूं जब लिफ्ट में बैठे व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है, तो इसका आंसर क्या होगा? जब व्यक्ति त्वरित गति से, ठीक है, आपको लिफ्ट में कभी मालूम नहीं पड़ेगा क्योंकि वो एक समान वेग से ऊपर जाती है, ठीक, लेकिन जब वो त्वरित यानी तीव्र गति से जाएगी, ठीक, तो आपको उसमें बढ़ा हुआ मालूम पड़ेगा। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आप झूले में ले सकते हैं, क्योंकि जब नीचे से ऊपर जाता है तो भले भी स्लो होता है लेकिन उसकी स्पीड ऊपर से नीचे के अपेक्षा ज़्यादा रहती है। आते हैं हम लोग सत्रह अठारह में क्वेश्चन पर। एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो। अब भार कम होगा तो कब? जब ऊपर से क्या आ रही हो? नीचे, त्वरण के साथ नीचे आ रही हो, ठीक। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण का नजदीक है? तो सभी को पता है कि एक बट्टे छह भाग। अगर आपका पृथ्वी पर वजन छत्तीस केजी है तो आपको चंद्रमा पर उसका एक बट्टे छह यानी सिर्फ छह केजी भार का आभास होगा, ठीक। किसका? एक बट्टे छह आंसर है इस प्रश्न का। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर आज के लास्ट पर कि किसी ऐनक का लेंस का dioptre plus two plus two D का मतलब है यहाँ डायोप्टर, इसकी फोकस दूरी होगा। तो आपको सभी को फॉर्मूला पता है, P बराबर होता है वन अपॉन एफ और ये होती है मीटर में।
क्या होती है? मीटर में। यहाँ P का मान दिया है प्लस दो, वन अपॉन एफ। हमसे F का मान पूछा गया तो वन बट्टे दो, इसको अगर करेंगे तो पॉइंट फाइव मीटर आएगा, जबकि हमें आंसर किसमें चाहिए? सेंटीमीटर में। तो हम इसमें मल्टीप्लाई किसका करेंगे? सौ का। तो आंसर इसका कितना आएगा? पचास सेंटीमीटर। आंसर इसका कितना आएगा? पचास सेंटीमीटर। ठीक, तो आज की क्लास हम लोग यहीं तक रखते हैं। मतलब बहुत छोटे से छोटी वीडियो, पंद्रह सात आठ मिनट की या नौ दस मिनट की जो भी वीडियो बनेगी, इससे ज़्यादा आपकी नहीं बनेगी। पाँच छः सात आठ नौ दस जो भी मिनट की बने। तो क्या करोगे आप पर डे के पर डे इस वीडियो को देखते रहोगे और उसके बाद में हम टेस्ट इसका कंक्लूड करवा देंगे। अब आपको क्या करना है, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा Share करना है, क्योंकि अभी सभी की क्लासेस ऑफ चल रही हैं यहाँ पे। ठीक, तो आप लोग यूट्यूब से इसको कंटिन्यू, हम कम से कम यहाँ हज़ार क्वेश्चंस कोशिश करेंगे, हज़ार या पाँच सौ एम सी क्यू आपको करवाएं हर एक, पहले फिजिक्स के, फिर उसके बाद बायोलॉजी के, फिर उसके बाद केमिस्ट्री के। तो उससे क्या होगा, जब आपका exam आएगा, जब आप ये वीडियो देख रहे होगे तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे। ठीक, अगर आपने डीपली पढ़ा है तो और आपको बेटर समझ में आएगा। 80% आप क्वेश्चन खुद अटेम्प्ट कर लोगे इसमें से। ठीक, तो हम लोग फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। और आपका ये एक तारीख से स्टार्ट हो चुका है, तो आपसे कोशिश रहेगी कि पर डे आपको दिन में दो वीडियो अपलोड करा दी जाए। ठीक, तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट डे। मैथ और साइंस के दोनों की वीडियोस आपको कोशिश करूंगा मैं डालने की। ठीक, तो मिलते हैं फिर। जय हिंद, जय भारत। और आप लोग अपने घर पे रहें, जब बहुत ज़रूरी काम हो तभी आप बोल लो बाहर निकलें।